नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, chart of the week वाले वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे शेयर के बारे में बात करते हैं जिसके अंदर आपको एक अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। दोस्तों, आज की वीडियो को लेकर थोड़ी आवाज़ की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, क्योंकि मेरा जो माइक था उसमें प्रॉब्लम आ गई है तो रिकॉर्डिंग करने में दिक्कत आ रही थी। तो अगर आवाज़ में प्रॉब्लम आई है तो आप बता दीजिएगा। और दोस्तों, वीडियो शुरू करें उससे पहले एक डिस्क्लेमर, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन की मकसद से है, ठीक है। आपको अगर खरीदारी बिकवाली जो भी करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय पे करें। ये सिर्फ मैं एनालिसिस बता रहा हूँ stock को लेके कि हाँ, इस शेयर के अंदर में ये पैटर्न बन रहा है, इस तरह से ये वर्क कर रहा है, तो आप भी इसको देख के कुछ सीख सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कैसीनो बिजनेस के अंदर है और बहुत टाइम से एक डाउन ट्रेंड के अंदर चल रही थी, अब उसके अंदर कुछ रिवर्सल के संकेत मिल चुके हैं। तो दोस्तों, अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाके आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ में जुड़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, क्योंकि लाइक करने से हम मोटिवेट होते हैं कि हाँ, आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे डेल्टा कॉर्प के बारे में, ठीक है। डेल्टा कॉर्प एक केसिनो की कंपनी है जो केसिनो चलाती है। अगर हम फ्राइडे की बात करें तो फ्राइडे के दिन इसकी जो बीएसई पे क्लोजिंग थी लगभग एक सौ सत्तावन रुपये और, अ, एनएससी की क्लोजिंग की बात करें तो एक सौ छप्पन रुपये पचपन पैसे। दोस्तों, पहले बता देता हूँ, मार्केट बहुत बढ़ चुका है, कभी भी करेक्शन आ सकती है हल्की फुल्की, ठीक है। तो आपको अगर पोजीशन बनानी है तो ज़्यादा पोजीशन ना बनाएं, थोड़ी पोजीशन को कम रखें, ज़्यादा stock ना खरीदें और स्टॉप लॉस जरूर रखें। फिर बता रहा हूँ दोस्तों, स्टॉप लॉस जरूर रखें और ज़्यादा हैवी पोजीशन या ज़्यादा शेयर ना खरीदें। और डेल्टा कॉर्प के बारे में एक और खासियत है दोस्तों, ये बहुत हाई बीटा stock है। जब गिरता है तो बहुत तेज़ी से, बहुत जल्दी, मतलब परसेंटेज के हिसाब से बहुत ज़्यादा गिरता है और बढ़ता है तो उसी एवरेज में बहुत तेज़ी से बढ़ता है, इसलिए आप एसएल इसके अंदर अपना जरूर रखें, ठीक। तो अब वीडियो की देखते हैं, डेल्टा कॉर्प के बारे में तो हमने जान लिया। अब हम आते हैं चार्ट के ऊपर कि हमें डेल्टा कॉर्प किस तरह से हमने पसंद किया है। तो दोस्तों, हमारे पास में डेल्टा कॉर्प, कॉर्प का ये है कि वीकली चार्ट, ठीक है। हम इसको वीकली पे देख रहे हैं, उसके बाद हम इसको डेली पे भी देखेंगे, ठीक। तो वीकली चार्ट पे आपको नजर आ रहा है कि इस अप ट्रेंड के बाद में ये इसका एक अप ट्रेंड रहा और इसने टॉप लगाया लगभग चार सौ रुपये के आसपास। उसके बाद में ये कंटिन्यू एक गिरावट के दौर में चल रहा है, ठीक। दो सौ रुपये से वापस ये दो सौ सत्तर अस्सी तक गया, फिर गिरावट आई, गिरावट आई एक सौ चौवालीस के बाद, फिर वापस बढ़ा है दो सौ बीस के बाद। तो ये कंटिन्यू लोअर लो व लोअर हाई लगाते हुए हमारा डेल्टा कॉर्प का stock चल रहा है।
अगर देखें डेल्टा कॉर्प के बारे में तो जैसे ही ये हम इसके एक सपोर्ट के लेवल को ब्रेक करता है, वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करता है। अगर मैं आपको दिखाऊं कि ये इसके लिए लगभग एक सौ नब्बे रुपये से लेके एक सौ पचानवे रुपये का ये इसके लिए बहुत ही मजबूत एक सपोर्ट का काम कर रहा था। ठीक, ये मैंने बना दिया है, सपोर्ट का काम कर रहा था। जैसे इसने ब्रेक किया इसको, ठीक, उसके बाद ये बहुत तेज़ी से ये stock नीचे आ चुका है। अब इसके जो अगला सपोर्ट है वो हमारा बहुत ही तगड़ा सपोर्ट है, इसका एक सौ चालीस रुपये के आसपास। और मैं ये लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आपको चार्ट के अंदर एक ग्रीन लाइन नजर आ रही है, ठीक है। ये जो ग्रीन लाइन है ये इसके लिए सपोर्ट व रेजिस्टेंस का काम करती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगस्त 2019 के अंदर इसी लेवल का इसने सपोर्ट लिया है और यहाँ से ये बाउंस बैक होके लगभग दो सौ बीस रुपये तक गया था। अगर इससे पहले बात करें हम तो 2017 जून के अंदर भी यहाँ पे इसी जो ग्रीन लाइन है इसी लाइन का यहाँ पे सपोर्ट लेके ये stock चार सौ रुपये तक गया था। अब मैं चार्ट को जरा और छोटा करता हूँ तो आपको आपको थोड़ा बड़े लेवल दिखाई दे जाए इसके अंदर, ठीक। तो अगर आप चार्ट देख पा रहे हैं तो आपको 2011 के अंदर भी इसी लाइन का इसने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लिया था। अब रेजिस्टेंस टूटने के बाद दोस्तों वो क्या बन जाता है, सपोर्ट का काम करता है, ठीक है। मैं बहुत बार हर वीडियो के अंदर बताता हूँ कि जब भी हमारा रेजिस्टेंस का लेवल टूटता है अगली बार वो उसके लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। जैसे इसने इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया, ठीक है, एक यहाँ पे रहा, जैसे ब्रेक किया तो आप देख सकते हैं ये इसने इसी का यहाँ पे सपोर्ट लिया, अगली बार ब्रेक किया तो इसी लाइन का सपोर्ट लिया। अब दोस्तों फिर से जैसे इसका ब्रेक डाउन हो जाएगा तो अब इसके लिए फिर से ये रेजिस्टेंस का काम करेगी, ठीक। तो आप देख सकते हैं, अब मैं चार्ट को बड़ा करता हूँ तो ये इसी पे लगभग दो वीक तक यहीं पे इसी का रेजिस्टेंस लेता रहा हमारा डेल्टा कॉर्प का शेयर। और अभी जो फ्राइडे को क्लोज हुआ, इससे पिछले वाले वीक के अंदर इसने एक शानदार इसके breakout दे के इसके ऊपर क्लोजिंग दी है। और अगर इस वीक की बात करें तो इसने भी पिछले वीक के हाई के ऊपर क्लोजिंग दी है और जो इसके लिए breakout का लेवल था एक सौ चालीस रुपये, उसका इसने breakout दे दिया है। अब इसके अंदर आप खरीदारी कर सकते हैं दोस्तों, स्टॉप लॉस जरूर रखना है, ठीक है। अब ज़्यादा पोजीशन नहीं बनानी है, लेकिन अपने वित्तीय सलाहकार की राय जरूर लें। तो ये तो हमने इस चार्ट को देखा था वीकली के ऊपर। तो वीकली के ऊपर मैं आपको एक ट्रेंड लाइन बना के और दिखाता हूँ कि ट्रेंड लाइन का ये किस तरह से रेजिस्टेंस ले रहा था। दोस्तों अगर वीडियो, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आपको ये जो ब्लैक कलर की जो नज़र लाइन आ रही है इसको हम ट्रेंड लाइन कहते हैं और इसी ट्रेंड लाइन का हमारा डेल्टा कॉर्प का stock कंटिन्यू रेजिस्टेंस लेके नीचे गिर रहा था।
देखिए आप यहाँ पे चार वीक यहीं पे गुजारे इसने, इसके बाद ये नीचे आया, फिर जब दोबारा इसके अंदर बढ़त आई तो इसी ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लिया और हमारा डेल्टा कॉर्प का stock नीचे की तरफ आया। दोबारा फिर से इसके अंदर वापस बढ़त आई और ये बढ़त आई है तो आप देखें तीन से चार वीक कंटिन्यू इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेता रहा, लेकिन इस ट्रेंड लाइन को डेल्टा कॉर्प का stock breakout नहीं दे पाया। लेकिन इस बार देखें आप, इस बार इसने एक ही कैंडल के अंदर इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस कर दिया। आप देखें इससे पिछले वीक की कैंडल इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज हुई है और इस वीक की कैंडल ने भी कंफर्मेशन दे दिया है, पिछले वीक के ऊपर के हाई के ऊपर इसने क्लोज दे दी है। तो पिछले तीन बार इसी ट्रेंड लाइन का कंटिन्यू रेजिस्टेंस लेके हमारा डेल्टा कॉर्प का stock गिर रहा था, लेकिन इस बार इसने इसका breakout दे दिया। हाँ दोस्तों, एक बार ये हो सकता है कि हमारा डेल्टा कॉर्प का stock एक बार इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करने आ सकता है। वो किस तरह से आएगा, ऊपर जाएगा, एक बार इसका रेजिस्टेंस लेगा, सॉरी इसको टेस्ट करने का सपोर्ट लेगा, उसके बाद ये ऊपर की तरफ जाएगा। इस बात का आप अच्छी तरह से एक बार ध्यान रख लें कि इस ट्रेंड लाइन को एक बार टेस्ट करने के लिए आ सकता है। अगर दोस्तों हम इसके अंदर टारगेट और स्टॉप लॉस की बात करें तो आपको टारगेट एक सौ चालीस रुपए का, ये जो ग्रीन ट्रेंड लाइन नजर आ रही है, ग्रीन लाइन, इसी का आपको स्टॉप लॉस रखना है। ठीक है, हम चार्ट को वीकली देख रहे हैं, इसलिए कम से कम ये नहीं कि इस तरह से कैंडल बने, इसके नीचे हमारा भाव इसके नीचे गया, ग्रीन लाइन के नीचे, सॉरी इस तरह से भाव गया और आप अपनी पोजीशन से निकल जाओ। इसके नीचे मतलब इसके नीचे क्लोज होनी चाहिए कैंडल, ठीक है, उसके बाद ही आप अपनी पोजीशन से होल्ड कर लो, सॉरी आप निकल जाना। तो एक सौ चालीस रुपये का आपको इसके अंदर स्टॉप लॉस लगाना है। अगर हम टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट हमारा इसके अंदर लगभग एक सौ नब्बे रुपये से लेके, ये मैं दूसरी ग्रीन लाइन नजर आ रही है आपको, ये हमारा इसके अंदर टारगेट रहेगा लगभग एक सौ नब्बे रुपये से दो सौ रुपये का। अगर ये टारगेट कंप्लीट हो जाता है, रिवर्सल के कोई संकेत नहीं मिलते हैं, तो हम आपको पोजीशन को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के हमको होल्ड रखना है। ठीक है, तो इस ऐसा हो गया हमारा एक सौ चालीस रुपये का, इसके नीचे का पहला टारगेट हमारा एक सौ नब्बे रुपये से दो सौ रुपये का। अगर दोस्तों हम इसको वीकली पे, अगर हम मूविंग एवरेज के हिसाब से देखें तो मूविंग एवरेज पे एक 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है वो इसके लिए थोड़ी सी एक अड़चन साबित हो सकती है। जब पिछली बार इसने 220 के आसपास हाई लगाया था, उस समय भी इसी मूविंग एवरेज का ये सॉरी ये रेजिस्टेंस लेके गिरा था। अब 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है वो लगभग एक सौ साठ रुपये का है। ठीक है, इसके थोड़ा इसके ऊपर निकलने का थोड़ा आप वेट कर सकते हैं। 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है वो इसके लिए थोड़ी सी छोटी सी एक अड़चन सॉरी साबित हो सकती है, एक रुकावट साबित हो सकती है। अगर हम इस चार्ट को डेली के ऊपर देखें तो डेली के ऊपर अपने चारों मूविंग एवरेज थे, उसका देखें 200 दिन का मूविंग एवरेज का इसने यहाँ रेजिस्टेंस लिया, ये रेजिस्टेंस लिया, ये रेजिस्टेंस लिया, अगला रेजिस्टेंस ये रहा, ये रेजिस्टेंस रहा, चार से पाँच छः बार कंटिन्यू 200 दिन के मूविंग एवरेज का रेजिस्टेंस ले रहा था और इसने यहाँ पे आके इसको breakout दे दिया है। तो जो 200 वीक 200 दिन का जो मूविंग एवरेज था वो भी इसके लिए तगड़ा रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। और चारों मूविंग एवरेज थे उससे ऊपर चल रहा है डेली के ऊपर, तो ये भी एक बुलिश का साइन है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको chart of the week के अंदर हमारा stock पसंद आया है, तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और गुजारिश करूंगा कि आप जितना हो सके हमारे चैनल को थोड़ा शेयर भी करिए ताकि ये जानकारी सभी के पास पहुंच सके, ठीक है दोस्तों। आप सभी का हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों अपनी पोजीशन को थोड़ा कम करके चलें और स्टॉप लॉस जरूर लगाएं। फिर बता रहा हूं मैं आपको, बिना स्टॉप लॉस के बिल्कुल भी आप निवेश ना करें, कुछ ना कुछ स्टॉप, स्टॉप लॉस आपको जरूर लगाना है। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का।